वेलकम टू सिबिल सर्विस कर्नर तो टुड़े वी साल डिस्कस अबाउट आवर डेली आंसा राइटिंग कुस्चेन्स तो टुड़े इस डे फोर दाट इस इंडियान कॉल्चर ओकी इंडियान कॉल्चरो जो डे फोर आमे इस जो टॉपिक सब अच्छी लांग्वेज रिल लिट्रेचर फिलोसपी यही सबू जिनसा गुड़ाको आमें डिसकस करिवा थ्रों कुस्चेन्स तो प्रिभियोसर कुस्चेन्स जो दि आमें देखिवा यूपिय शीरे 2020 2016 2019 2021 2014 यही सबू एयर कुश्चेन कुड़ाको आमें डिसकस करिवा तनु आमें फास्ट रू स्पिरिट अब दा एज मनें बिसकाली से कुस्चेन कौन को पचरिया चाहूं ची यह पर्शियान लिटरेरी सर्सेश जो मेडियेवल हिंडिया रे जो थिला से अमरो से टाइम रे कोई जिनसा गुड़ाको सिग्निफाई कर थोला ताकु नहीं कि आमको आंसार राइटिंग कि भूल लेकिजी तो आमें डिसकोशन को कॉंटिन्यू करिए फास्ट कुस्चेन जिमति मूं तम्मान को देखे इतली पर्शियान लिटरेरी सर्सेश अप मेडियेवल इंडिया रिफ्लेक्ट दा स्प्रीट अब दा एज ओके तो ताकु नहीं कि कॉमेंट करिए ओ तो मेडियेवल परियोड रे पर्शियान पर्शियान विकेम दा कोट लांग्वेज ठीक हो छी किन्तु कोट ही यहला शेटा कोई जागा रहला तमको लिखे पहिं पड़िवो जे दिली सल्थानेट पिरियोड रे कि आमरो मुगल पिरियोड रे तो पर्टिकुलर्ली से पाट्ट को मेंसोन करिया परें पड़िवो जोटे कि तम्हें एटी मेंसोन करी रहा हो देन मेनी एकांट्स एंड स्टोरीज और रिटेन विच रिफ्लेक्ट दा स्पिरिट अब दा एज त टाइम रे कौन चाली थेला तो फास्ट एटी तम्हें लेखी पारिवो इट फेसलिटेट एक कॉल्चुराल सिंथेसिस बीटोइन पर्शियान एड इंडियान ट्राडिशन तो एटी एक्जाम्पूल देईची अम्मेर खोसरो इंकोर्प्रेशन अफ इंडियान थेम एंड पर्शियान लेखेली बाधी मोतिफ इन हीज वार्क कुव वार्क करें किसी गोट्टेद एक्जाम्पूल तम्हें देई पारिवो सेथी नौ लेखली पी चाड़ी बहुँ जे तो इटाइक्जाम्पूल इसापर देचो किन्थो सेथी तमहेले मेंसन करी पारिवो जे अब में घुच रो खुरां संदीस रहा हुकाी वारीकाल येटी फ्रका मंते आव लॉल्हयन पवमेंट व्रशां लिमेंट नहीं ही में आगे वहारी辛ि एक्जामपल पडंपल आख़ख्य नाशिरुय व्यों इस इसे बूक लेखी थेले, बूक रेले कौन लेखाई थेला, इट शेड द लाइट्स अन द पॉलिटिकाल लांड्सकेप अफ इंडिया, दूरिंग मेडियेवल पेरियोड बा, शेपाट कू लेखी परिवो, देन, इट अफ़न प्रवेड़ेड कमेंटरी अन सोशियल नर्म एंड कॉस्टम्स, अफ़न लेखिया दरकान नहीं, इट प्रवेड़ेड कमेंटरी अन सोशियल नर्म एंड कॉस्टम्स, तो वार्क्स अफ साधी एंड हपीज रिफ्लेक्टेड दा अस्पेक्स अफ सोसाइटी, लव, मोरालिटी एंड हुमान विहेवियर ठीक छी देन इट प्रमोटेड रिलिजियोस तोलेरंस एंड हार्मोनी सुफी पोएट्स लाइक कवीर, रुमी, रिफ्लेक्टेड अन उनिटी अफ रिलिजियोन एंड इंपोर्टान्स अफ लव एंड कमपासन ठीक छी देन इट सर्व आज मीडियोम फर आर्टिस्टिक्स एक्स्प्रेशन आर्टिस्ट मानोंकर एक्स्प्रेशन को देखेया पहें अमरो जो पर्शन लिट्रेचर वा पर्शन लांगुएज बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले करते ला जिमति गलीव मीर तकी मीर यमाने कौन करते ले ना इक्सप्रेशन उड़ाको क्याप्चर करीकी समने डिफरेंट डिफरेंट भहर उड़ाको इंट्रिकेट करिते ले तापरे इस प्रेड इस प्रेड आप नलेज एड एजुकेशन जिमति अल बिरुनीस राइटिंग अन मेथमेटिक्स आस्ट्रोनोमी जोग्राफी तो एज एग्जांपूल डाइरेक्ट तौमें लेख पारीवो इड़ी जो बायोग्राफी लाइक फोईजीस आकबर नामा सोज किंग्स रिलेशन शिप उइद सब्जेक्ट तो एड़ा ठीक हची बट इमदी तौमें ओल्टा करीकी लेख पारीवो जो किंग करो रिलेशन शिप सेट our में यानी परत लेnon को पाखरो ना घुक्तुर कॉन्सेट को बाहर कॉरत लेख अबकल्तुर अकलुछ आप słuर में लेक्ट सेकुलर नेचर आप स्टेट केम्ति भाहरी वो से एमफासाइज करते ले तुति नामा बड़ा सोर्षे से हाईलाइट करा जाई थे ला कॉनों ना दा क्रियेटिविटी ऑफ अथर्स एंड ब्याक देन एटा नौ लेखे लेवी चाड़िवो जो पाइट लेखी चो सेटा सफिसेंट तो पर्सियान लिटरेरी सोर्षेस फ्रम मेडियभाल इंडिया रिफ्लेक्ट दा टेस्टामेंट इन रिच ए रिच कॉल्चर सोसाइटी ए ताप रे इंडियान फिलोसोफी एंड ट्राडिशन प्लेड ए सिग्निफिकांट रोल इन कॉंसिभिंग एंड शेपिंग दा मॉनुमेंट्स एंड आर्ट अफ इंडिया सेकेंड कुस्चिन जो अच्छी बिसिकली से कॉंड कोशी ना इंडियान फिलोसोफी आउड इंडियान फिलोसोफी जो आमें देखी वाया इंडियान फिलोसोफी माने का फिलोसोफी का ट्राडिशन हुच डेवलप इन इंडियान सबकॉंटिनेट तो जो टेकी हिंदुइस्ट फिलोसोफी बुधिस्ट फिलोसोफी जोन फिलोसोफी तो तम्हें स्टार्ट करी अईन्डियान फिलोसोफि एंड ट्राडिशन तल्पे तमया लिंक करीव। का सब्सक्रां जो डिफ्रेंट डिफ्रेंट जो मनुमेंट्स है चींचीं ताहिए पुर्णा रिलिजन जैनिपना रिलिजन बुर्णा रिलिजन से वोड़ा जिन्स फिलोसोफिरा कोण मिनिंग भा म्तुम्हां चीह सबीक्ति हैं को सबीने मिलें मिलेम चाहिङ साल को veut किसिम्ति है तंबिंध को चुनला को सफ्कर पिलद सेघुलिए साल youtube जोनिजिम एंड बोधिजिम एड़ाला एपाट ताप रे गुप्त प्रियोड रे हिंदु टेम्पूल आर्किटेक्चर विगान टुइभल दा आर्किटेक्चर इंफ्लेंच भाई हिंदु एपिक्स एंड माइतलोजी एटा ठीक अची बाट हिंदू पिजेलोसफी सामें पॉइन्ट कर्यों सब्सपी व्लाइट गीओ उड़ा वं गड़ाग उडा सब्सूब्स और इन एंडिय को अचल को य। एटा भी ठीक काची परदवित territory laid out in three triangle that covers to form a pentagon which reflects the hindu symbolism for three realm or trilokina and five cosmic substance or pancha puteswara ठीक हची monolithic temple like kalasya temple at elora or mahabalaswara temple tells stories from shiva purana and mahabharata then art is one of the cultural activity of mantra which he realized his idea value feelings of aspiration and reaction to life hence influence of philosophy on monuments and their art is inextricable the Indian philosophy tomei jyoo part kohucho jyoo heterodox philosophy takku neki bhi jodhi kichi semthi kichi changes shethi bhova shi takku jodhi tammei relate kori paru cho india ro monument manako saitha by india ro art culture manako saitha that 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 will be better philosophy Indian philosophy out tradition dita jinsa hachi indian tradition ko nekii tammei lekhi cha but indian philosophy ko nekii buddhist philosophy ko lekhi parlo join ko lekhi pari ho hinduizyam hinduizyam hinderodox philosophy orthodox philosophy jyoo hachi shi taku relate kari pari ho bhakthir tradition ko bhi add kari pari ho kintu jerti ki lekhi cha that is sufficient thar 150 taи pari question da hii adhi kshadhi me mark davaa a dash 10 mark rphitigo sato art number Olive okay then krishna dubor hai kushcheern पुन देखी ची रहा ठीक कची पुरा कींग अफ विजय नगर वाज नॉट अनली अन आकोंप्लिष्ट स्कोलार शे खाली आकोंप्लिष्ट स्कोलार नतले बट वाज एलसो ए ग्रेट पैटरन अप लान्निंग एंड लिट्रेचर तानु तीन्टा आस्पेक्ट तमको लेख यह आंसर ठीक था कची तो क्रिष्ण देबर आयज यह तुसे तुल्लोब डाइनस्टी रहते ले विजय नगर किंग्डम रे तो सेत्त्य बढ़कू जोदी आमें देखिवा अल्ली कोड़े वर्ष्ट पाका भकी से सासन करते ले से कोड़े वर्ष्ट रे से तांकर जू कं आजान अकॉंप्लिस्ट कोलार ही रोट ए सांस्क्रिट ड्रामा जांभावति कले आणो ताप्रे ही एलसों मेंशन ए पर्ष्णल डाइरी इन मेंटेन ए पर्ष्णल डाइरी इन कानाडा नेम क्रिष्ण देबर आयो दिना हुरी देन इन तेलुगू ही रोट अम्मुक्त मा पर्ष्णल डाइरी मेंटेन को अर्थ लेवली मेंशन करिए ओके ताप्रे यह थीक अच्छे हो तेलुगूरे से अम्मुक्त माले अद लेखे ले सांस्क्रिट ए इन सांस्क्रिट इस अधर आचिमेंट इन्टोड मदलासा चरित एंड रसमांजरी एंड सत्य भदु लिट्रेचर लिट्रेचर आव लान्निंग को नहीं की बेंग यह पाट्रों ऑप आर्ट ही एक्स्टेंड़ इस पाट्रोंएज तोाड्स बिलांगिंग टो सांस्क्रिट तेलुगू तामिल एंड कानाडा लंग्वेज तो डिरिंग इस टाइम तेलुगू लांग्वेज प्लोरेश्ट। मेंडियोसली हेंस पिरियोड इसकाल्ड गोलडेन एज अब तेलोगू लिट्रेचर ताप्रे मत्मेटिक स्कॉलार मानुको से पाटर्णाइज करते ले पाट्रनेज्ट करते हैं एक आपड़े लेखी वे तांको पिरियोड एट बने लेखिते लेखिते हैं आपको गोटे पाट्र लेखिवो तापर तम्हें आट्टा ग्रेट स्कॉलर बोली लाश्ट लेखिवो अस्टो दीगो जो सबने कॉंड करते हैं कि अबर क्रिश्ण दबर आई वाज वान अब दा ग्रेटेस्ट स्टेट्समेन विच मीडेवल साउथ इंडिया हाद प्रोडूस्ट इज रूल सो ओल राउंड प्रोस्परिटी अब साउथ इंडिया कॉल्चुराली एंड मैट्रेल्स मैट्रिस्टिकली तो इट अभी ठीक हची यहारा जुदि आमें देखिवा टेन मार्क रो तो यह सिक्स मार्क ही जिली तम पाई परिवो देन भक्ती मोमेंट चार नमर कुश्चिन भक महाप्रभु वली भी कौन थी जोन ग्रेट विलीवर भक्ती और प्योर स्पिरिच्वल लाव तांकर जो कॉंट्रिबुशन सोश्यो कॉल्चुराल आस्पेक्ट कु नहीं की वेसिकली भक्ती मोमेंट कु नहीं की इट क्रियेटेड ए रिमार्केबुल री और इन्डेशन आमरो जो चोईत्यों महाप्रभु तांकर जो कॉंट्रिबुशन थीला कॉंट्रिबुशन करते ले तो रिमार्केबुल री और इन्डेशन विद आडवेंट अप्श्री चोईत्यों महाप्रभु बाने आगुरु जो सोसाइटी डाए केमती थीला आउँ एब्बे सी आस कॉंपोस्ट सिको साकस्तम सिक्स्थाकस्तम एट वर्सेस्टु कॉंटेन दा एसेंस अब भक्तियोग बेस्ट अन भागवता पुराण एंड भागवता गिता ताप्रें ही टीचिंग अर सिंपल तु प्राक्टिस एंड हावे युनिवर्शल आप्रोच एग्जाम्पल सिं ग्रिश्नग कृतन ही ठृत्म इन नर्षक्ष्णा थिından बागवतां इंच्र्ण ऑ्री अगृति क्रिस्टन ही से प्र liॉश मूं यु टारम इन सदीक्ति कॉंट एंड हावे बैस्ट हैंड sedan एंड आप्रोच एंड। पहुति उम्चांट ताप्रे, यह उस्ट भक्ति इडिलोजी पर सोचल लिबरलिजाशन, यह रवेल अग्रोस इंडिया और इस इंप्लेंस अन कुल्टुरल लिगाशी, the states of Bengal and Odisha have been significant which attributed towards the renaissance in Bengal in 16th century. Then Bhakti movement was primarily dominated by the upper caste but Sri Chaitanya Mahaprabhu challenged this by opening the doors of the movement to the lower caste. Then Chaitanya Mahaprabhu is recognized as one of the most influential saint and social reformer among the exponents of the bhakti movement. He not only revolutionized bhakti movement but also universalized it. तो यह पाट भी ठीक है छिए ताप रे पांच नमबर कुश्चन देखाँ, evaluate the nature of bhakti literature and its contribution to Indian culture. Bhakti literature has its roots in bhakti movement which was a spiritual revival movement that spread across the India in medieval period from 7th to 16th century. तो भक्ति लिटरेचर जोदी हामें देखी बाए नेचर भक्ति लिटरेचर, तो भक्ति लिटरेचर which was evolved during bhakti moment, यह थी लेखियो भक्ति मोमेंट which was a spiritual moment लेखिया दरका नहीं, that spread across India in the medieval period from 16th century. तो आउटीके तम्हें भाल से लेखी पारीवों इंट्रोड़क्शन दा, तम्हें इजे चेक करीवों ताकू, तापर यह से नेचर, i meanu please भक्ति मोमेंटर नेचर से एठी, mention करजी, तर नेचर आउव, नेचर अब भक्ति लिटरेचर, बने भक्ति मोमेंटर नेचर नोह, भक्ति लिटरेचर नेचर, तो सहाज लिटरेचर जो हो थीला, पोएम गपो जहाँ भी थिला तार नेचर केम दि थिला तापरे तार कंट्रीबूशन इंडियान कल्चुर ये तार कंट्रीबूशन करन तो यार नेचर थिला करन इंटर इंटर रिलिजियस हार्मोनी भक्ति एंड सोफी सपोट सपोज इच अधर स्प्रेड अब भक्ति कोल्ट ड्यूटू आडप्शन अब भर्नाकुलार लंग्वेज विचो अज इजी टूबी अंडर्स्टेड बाई मासेश तो एठी तम्हें लिख हां एठाकु तम्हें छट्टो करीकी लेकी पारिवो पन पाहिं ना आमरो जो जहेतु आमरो जो भक्त सुफी मोमेंट से माने बेसिकाली कॉन लोर मासेश गुडा कुबा अमरो जो मासेश बास लोको मानक को भलो लागी बाव जिमती सेजीन सोडा को फोकोस कर थे ले शेती पहीं इंटर रिलिजस हार्मनी को ये सपोट कर ची कि ये भक्ति लिट्रेचर ताप्रे इंक्लूसिव कास्ट और आउटकास्ट मुस्लिम पोएंट्स जो वने अच्छंती दौलत कास्थ एंड सायद सायद अलावल रोट प्यम्ट वेरे कॉल्चुरल सिंथेश अफिंदुजिम और इस्लाम ताप्रे इडा कॉन जो लेखी जो रेस्पन्स तो टेंशन को ये रेस्पन्स टेंश टेंशन दाट एक्जिस्टेड इन मेडेवाल इंडिया और वाज ए वेफोल टो एक्ष्प्रेस्ट दिवाशन तो ए हायर पावर इन वे दाट वाज वेखी पारीवा आउटीगी जम्ती बेट्वर भुजिएवा ताप्रे कॉन्ट्रिबूशन रे ग्रोथ वर्नाकुलार हिंदी रो ग्रोथ हिची इस्टन उतर प्रोदेश्ट रे बेंगली पॉपलाराइज हिची संकरदवा पॉपलाराइज्ट दा इूजफ आसमी इन ब्रह्मनपुत्र वेली संत एकानात औन तुकारम एनांस मुराथी लंग्वेज इन महराष्ट्रो अधर प्रम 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 या बोथ वेधान्तो आइवज अीवेज इन ग्रोथ इन इन फिलोसोफिकल ग्रोथ इन आप इन ब्लीओं एंदीय इनि आट इन आट इस एक संपनेश्ट बाव्यूज वुजू एची लोग्रोठ़् ओवूज नेज फ içली इन इन क्राशि घेल्थ Уूज इन लीवेझग् आज प्लेड ए सिग्निफिकान टोल इन सेपिंग इंडियास कॉल्चुराल एंड सोसियल आस्पेक्ट प्रमोटिंग युनिटी सोसियल रिफोर्मेंट रिजिनल लांग्विज एंड लिटरेचर डेवलोपमेंट तो इट अभी ठीक अची अला तो इंट्रोडोक्शन एटियो भॉल से लेखिवो तो इट ही आमें पांचमार्ट आमें दवू तमको दवू लास्ट कुस्चिन एला सुफिजिम को नहीं कियो छी सुफिजिम एड मेडियेवल मिस्टिक सेंट फेल टू मोडिफाई आइदर दा रिलिजियोस आइडिया हिंदु मुस्लिम सोसाइटी टू एनी आप्रिशेबुल कांटेक्स्ट सो जोदी आमें देखिवा सुफिजिम रे तांकरो जो कॉंट्रिबूशन बहुत भला थिला कमें कोई पारिवो जिमती किन्तु एड तमें जो लेखिचो देर इस नौट देनिंग दाट सुफिजिम इन्फुएंस अन इंडियान सोसाइटी एन कॉल्चर वर्ट कोव आस्पेक्ट रे इंडिया सोसाइटी कॉल्चरे सी एकान करत ला अफेक पकेचला सिदागू तमें लेखिवा सिद्वा मुई लास्ट लेखिवी दीजी तमें देखिवारी ओ थ्रॉड सेंचुरी दा अबल तो मोडिफाई एनी आडियाज और स्ट्रॉक्चर अफ हिंडुजीम एंड इस्लाम इन इंडिया तो इटागू तमें यूज करी परिवा ताप्रे जो पाट्टा लेखिचो दाट इस करेक्ट जे कोव थी पाई आमारो सुफिजीम रो इंपाक्ट वेशी इंडिया पडिपरला नहीं तो इस इसप्रिमिनेटरी प्रक्टिसे शाइचे लाइच्ट अध्लाप्र सिस्टम पर्शिटे इन मुसलिम एंडिया द इन्डिया चुछ सुफिजीम पंधिया पंधिया निच्टिय मुष्टिट्यो पंधिया थाउट्टियू थाउट्ट to establish itself. Sufi saint and bhakti saint did not form institutional structure. Their lineage got lost in the long way. जहतु थांकर institutional structure किछ नथिला थांकर lineages तार different different भापरे divided ही गला है. Then practice of propagating their idea by singing and preaching to the local population could not last long in the memories of the audience. Then saint failed to offer a proper alternative to the practices they opposed. What a proper alternative say तार्ला नहीं. Thus the absence of alternative tradition made the existing tradition continue and later the idea of Sufism got lost. Sufism did bring about social and cultural and social changes but it failed to evoke any appreciable changes in tradition and picture of Hinduism and Islam. देम्ते ही कि आमें च्छाटा question को discuss कर चें तो इठी भी minimum 5 number तुम्हें पाईवाओ एड़ा जुदी बड़ों ही थे वहाँ पांच नमबर तापरें पांच नमबर दोस्त नमबर आट नमबर अट नमबर अट्रों चोट्रों चोट्रों चोबीश चोबीश साथ तीरिश तीरिश साथ स्वाइं तीरिश सब्सक्राइब करें ये तो दिख्यों ये उड़ा थिला आजिरो डिसकोशन आप इस विल्पूल तो यू थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो प्लीओ प्लीज लाइक और सब्सक्राइब आर चैनल बाई बाई